जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul Tech Bazaar में। दोस्तों फाइनली लावा ने लॉन्च कर दिया है अब तक का सबसे cheapest powerful curved mobile Lava Blaze Curve mobile. तो भाई इससे पहले भी लावा ये कारनामा कर चुका है, अग्नि टू नाम का यहाँ पे चीपेस्ट कर्व मोबाइल भी लावा इससे पहले लेके आ चुका है, बट यहाँ पे अपना ही रिकॉर्ड लावा ने तोड़ दिया है। ओनली सेवनटीन ट्रिपल नाइन में दोस्तों ये मोबाइल लॉन्च किया है। प्रीमियम बैक मिलता है, वो भी गोरिल्ला ग्लास थ्री प्रोटेक्शन के साथ में। सोनी का 64 मेगापिक्सल सेंसर दिया हुआ है, सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंचेस का थ्री डी कर्व एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का सपोर्ट भी मिल जाता है। सेगमेंट पे जहां बहुत सी कंपनियां यूएफएस 2.2 और LPDDR4X RAM provide कर रही है, लावा ने एक और प्लस पॉइंट, एक और कारनामा यहाँ पे कर दिया है। भाई इस मोबाइल में आपको यूएफएस 3.1 और LPDDR5 RAM का सपोर्ट मिलता है। पावर के लिए यहाँ पे डायमेंसिटी 7050 वाला six N M octa core processor भी प्रोवाइड कर दिया है, जिसका AnTuTu benchmark score six lakh के आसपास आ जाता है। Even dual stereo speaker with Dolby Atmos का सपोर्ट भी मिल जाता है। तो भैया मात्र सेवनटीन ट्रिपल नाइन में ये सारे फीचर्स मिल जाते हैं। क्या इस प्राइस में ये मोबाइल वर्थ है या नहीं, डीपेस्ट जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। चैनल पे दोस्तों अगर आप नए हो तो इसी तरह की वीडियो के लिए सब्सक्राइब जरूर से करके रख लीजिएगा। चलिए क्विकली स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले दोस्तों क्विकली अनबॉक्सिंग कर लेते हैं, देखते हैं बॉक्स में हमें क्या क्या मिलता है। लावा ब्लेज कर्व डिवाइस का कुछ इस तरह से बॉक्स मिलता है। Proudly made in India product है, बहुत सारे स्पेसिफिकेशन पीछे लिखे हुए हैं। क्विकली अनबॉक्स करते हैं। सबसे पहले आपको free service at home card मिलता है, इजेक्टर टूल, 3.5 mm कन्वर्टर, बढ़िया क्वालिटी का टीपीयू कवर केस मिलता है, एक चार्जिंग केबल और एक चार्जर मिलता है जो कि 33 वाट का फास्ट चार्जर है। फाइनली दोस्तों ये रहा बॉक्स का main content, Lava Blaze curve device. पीछे लावा की ब्रांडिंग है, फाइव जी बी बड़े बड़े अक्षरों में लिखा हुआ है। यहाँ पे दोस्तों पीछे का जो बैक पैनल है ये आपको मैट फिनिश डिज़ाइन के साथ में मिलता है और देखने में ऐसा लगता है, फील भी ऐसा लगता है कि भैया ये पॉलीकार्बोनेट होगा, बट लावा ने यहाँ पे आपको ग्लास बैक दिया है विथ गोरिल्ला ग्लास 3 प्रोटेक्शन के साथ में, और ये काफ़ी बढ़िया प्रीमियम टाइप का डिज़ाइन है। फिंगरप्रिंट पैसे यहाँ पे नहीं पड़ते हैं और डे बाय डे अगर आप इसका रफ यूज़ भी करोगे तो स्क्रैचेस आने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा कम है। रेयर में आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है जिसमें 64 मेगापिक्सल का सोनी सेंसर प्रोवाइड किया गया है, 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो सेंसर मिलता है। एंड फ्रंट में दोस्तों सेल्फी के लिए 32 मेगापिक्सल का कैमरा प्रोवाइड किया गया है। मोबाइल के राइट साइड में वॉल्यूम रॉकर्स की पावर ऑन ऑफ बटन मिलता है। 8.8 mm थिकनेस के साथ में ये मोबाइल आता है और इसका वेट 189 ग्राम का है। लेफ्ट साइड सारा का सारा ब्लैंक है। मोबाइल के टॉप में आईआर ब्लास्टर जैसा कुछ दिखाई देता है, बट एक्चुअल में ये प्रॉक्सिमिटी सेंसर है। टॉप में एक स्पीकर का सपोर्ट भी मिल जाता है। बॉटम में SIM tray, type C charging port और एक और स्पीकर दिया हुआ है। टोटल यहाँ पे डुअल स्टीरियो स्पीकर मिल जाते हैं जो कि डॉल्बी एटमॉस को सपोर्ट करते हैं। मोबाइल में दो फाइव जी सिम आप ऐसे ऐसे या ऐसे एन एस ए नेटवर्क के साथ में यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको मेमोरी कार्ड का ऑप्शन नहीं मिलता।
मोबाइल 6.67 इंचेस के F H D plus three D curved AMOLED display के साथ में आता है। इसमें आपको 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट मिलता है। इवन इसका जो टच सैम्पलिंग रेट है वो 240 हर्ट्ज के आसपास चला जाता है। मोबाइल का जो ब्राइटनेस है वो 800 निट्स के आसपास है, इसलिए डे लाइटिंग कंडीशन में यहाँ पे विजिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा ब्राइटर है, कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं जाती है। इसके अलावा दोस्तों ये जो डिस्प्ले है H D R, H D R ten, H D R ten plus and wide one L one को भी सपोर्ट करता है। नेटफ्लिक्स, अमेजन जैसे जो वीडियो है हाई रेजोल्यूशन हाई क्वालिटी में आप इसमें वॉच कर सकते हैं। वैसे इस मोबाइल में दोस्तों ड्रैगन ट्रेल स्टार टू ग्लास का प्रोटेक्शन मिल जाता है। तो यहाँ पे जो YouTube वीडियो है इसकी क्वालिटी आपको फोर के वीडियो तक मिल जाती है। आप इस मोबाइल के थ्रू YouTube कंटेंट वॉच कर रहे हो या फिर कोई मूवी वीडियो देख रहे हो तो कलर्स आपको काफ़ी ज़्यादा ब्राइटर मिलेंगे। इवन दोस्तों व्यूइंग एंगल भी काफ़ी बेहतर लगता है क्योंकि ये एक three D curved AMOLED display है। यहाँ पे आपको 6.67 इंचेस का ब्राइटर डिस्प्ले मिलता है। साथ ही में यहाँ पे अगर आप मोबाइल को टिल्ट वगैरह करते हैं तो कलर फेडेड नहीं होते हैं। काफ़ी बढ़िया व्यूइंग एंगल यहाँ पे दिखता है, एक्सपीरियंस काफ़ी बढ़िया निकल के आ जाता है। एंड भाई वीडियो के साथ साथ अगर आपको साउंड भी अच्छा चाहिए तो साउंड के लिए इसमें डुअल स्टीरियो स्पीकर के साथ डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिलता है। साउंड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा डिसेंट निकल के आती है। दोनों ही स्पीकर काफ़ी अच्छा क्रिस्टल क्लियर साउंड प्रोड्यूस कर देते हैं। ओवरऑल कुछ इस तरह की साउंड क्वालिटी इसमें मिलती है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का सपोर्ट भी इस मोबाइल में मिल जाता है, जो कि काफ़ी क्विकली एक्यूरेसी के साथ में मोबाइल को ओनली 0.3 सेकेंड में अनलॉक कर देता है। प्योर स्टॉक एंड्रॉयड 13 के साथ में ये मोबाइल आता है। इसमें टू मेजर अपडेट और थ्री ईयर तक सिक्योरिटी पैच अपडेट मिलते रहेंगे, यानी कि एंड्रॉयड 14 और 15 डेफिनेटली इस मोबाइल में मिलने वाला है। यहाँ पे दोस्तों ये स्टॉक एंड्रॉयड के साथ तो आता है, बट लावा ने बहुत सारे फीचर्स यूआई में प्रोवाइड किए हैं जिससे आपको थर्ड पार्टी ऐप इंस्टॉल करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी। यूआई आपको काफ़ी ज़्यादा स्मूथ मिलता है एंड काफ़ी ज़्यादा नीट एंड क्लीन है। कोई भी एक्स्ट्रा यहाँ पे ब्लोटवेयर ऐप इंस्टॉल नहीं है, सारी सारी काम की ऐप है, गूगल की ऐप यहाँ पे इंस्टॉल है। इवन दोस्तों इस तरह का ऐप ओपनिंग और क्लोजिंग एनिमेशन देखने को मिलता है जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है। बट यूआई के कुछ फीचर्स के बारे में बात करते हैं। बैकग्राउंड स्ट्रीमिंग वाला प्रीमियम ऑप्शन मिलता है यूट्यूब के लिए, जो कि ओप्पो ने अपने मोबाइल से हटा दिया है। इस तरह से YouTube वीडियो अगर आप वॉच कर रहे हो तो आप देख सकते हो बैकग्राउंड स्ट्रीमिंग यहाँ पे हो जाती है। Then दोस्तों यहाँ पे आपको बैटरी सेवर का ऑप्शन मिल जाता है, डार्क मोड का ऑप्शन मिलता है एंड डॉल्बी एटमॉस का ऑप्शन भी मिल जाता है। भाई गूगल डायलर मिलता है जिसमें आप ऑटो कॉल रिकॉर्ड नहीं कर सकते, बट इसका बंदोबस्त लावा ने किया है। यहाँ पे दोस्तों ऐप में अगर डिफ़ॉल्ट ऐप में जाओगे तो यहाँ पे आपको ब्लू कलर का लावा का खुद का डायलर देखने को मिलेगा। बस आपको इसे सिलेक्ट कर लेना है। आप देख सकते हो यहाँ पे अब गूगल डायलर लावा का डायलर बन चुका है और इसमें सेटिंग के अंदर आपको ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग वाला ऑप्शन मिलता है। अब आप सोना मना पिंकू किसी की भी वॉइस चुपके से रिकॉर्ड कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों आपको ऐप्स में क्लोन ऐप का ऑप्शन मिलता है, हाइड ऐप का ऑप्शन मिल जाता है, बहुत सारे ऐप्स को आप क्लोन ऐप कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे आपको सिस्टम के अंदर मल्टीपल यूज़र वाला ऑप्शन भी मिल जाता है, जिसे गेस्ट मोड बोलते हैं।
एंड यहाँ पे आपको डूरा स्पीड का ऑप्शन मिलता है, किसी भी ऐप की स्पीड आप बढ़ा सकते हो। Then यहाँ पे स्पेशल फीचर के अंदर ये वेरियस फीचर मिल जाते हैं, बहुत सारे एक्स्ट्रा फीचर, जिसमें आपको रैम एक्सपेंशन का ऑप्शन मिलता है, virtual RAM up to eight G B तक यहाँ पे आप सेट कर सकते हो। Then दोस्तों यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले कस्टमाइजेशन के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। Then as lighting effect भी आप सेट कर सकते हो। इतना ही नहीं, किस ऐप के लिए आपको सेट करना है ये ऑप्शन भी आपको यहीं पे मिल जाता है। साथ ही में आपको चार्जिंग एनिमेशन दो तरह के मिलते हैं, जैसे अपने हिसाब से आप लगा सकते हो। एंड यहाँ पे बहुत सारे फिंगर एनिमेशन मिल जाते हैं ऑलमोस्ट फाइव टाइप के, जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगते हैं। Then यहाँ पे गेम बूस्टर का सपोर्ट भी इस मोबाइल में मिल जाता है। ऑलमोस्ट यहाँ पे वेरियस फीचर मिल जाते हैं। स्टॉक एंड्रॉयड है बट लावा ने काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फीचर प्रोवाइड किए हैं, जिसके थर्ड पार्टी ऐप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत जल्दी टिप्स एंड ट्रिप वीडियो भी लाएंगे। पावर के लिए इस मोबाइल में मीडियाटेक डायमेंसिटी 7050 वाला six N M octa core processor provide किया गया है, जो कि इस प्राइस सेगमेंट में काफ़ी ज़्यादा कैपेबल प्रोसेसर है। गेमिंग मल्टीटास्किंग काफ़ी अच्छे तरीके से ये कर लेता है। इवन इसका जो एंटुटू बेंचमार्क स्कोर है फाइव लाख नाइन्टी वन थाउजेंड के आसपास आ जाता है। प्लस दोस्तों इस प्राइस सेगमेंट में लावा ने प्रोवाइड कर दिया U F S three point one storage and L P D D R five RAM, जो कि और भी ज़्यादा पावरफुल बना देता है मोबाइल को। यहाँ पे आप इसकी रीड राइट स्पीड भी देख सकते हो, काफ़ी बढ़िया स्कोर निकल के आता है। सी पी यू थ्रोटलिंग में मैक्स परफॉर्मेंस 89% के आसपास निकल के आ जाता है। मोबाइल की जो head and body सार वैल्यू है वो अंडर सेफ जोन देखने को मिलती है। Mobile cam to A P I को सपोर्ट करता है। गूगल कैमरा आप इसमें इंस्टॉल कर सकते हो। बहुत जल्दी बेस्ट कैमरा इसके लिए लेके आएंगे। मोबाइल 10 फिंगर मल्टी टच को सपोर्ट करता है। इस मोबाइल में कोई भी मल्टी टच या फिर गोस्ट टच इशू नहीं है। मोबाइल में सारे ज़रूरी सेंसर देखने को मिलते हैं, जैसे accelerometer, proxometer, gyroscope, magnetometer, ambient light और फिंगरप्रिंट जैसे सेंसर देखने को मिलते हैं। इसका जायरोस्कोप भी काफ़ी डिसेंट वर्क करता है। इसके अलावा दोस्तों ये जो मोबाइल है ब्लूटूथ 5.2, वाईफाई 5 और 6 सपोर्ट के साथ में आता है। बैटरी एंड बैटरी बैकअप के बारे में बात करें तो इस मोबाइल में 5000 एम एच की बैटरी मिलती है। इसे चार्ज करने के लिए 33 वाट का फास्ट चार्जर प्रोवाइड किया गया है। वैसे इसका charging test, battery draining test भी हमने किया है। चार्जिंग टेस्ट हमने किया था तो ऑलमोस्ट 75 मिनट के अंदर अंदर ये मोबाइल फुल्ली 100% चार्ज जाता है। वैसे बैटरी बैकअप के बारे में बात करें तो ये जो मोबाइल है अगर आप हार्ड कोर यूज़ कर रहे हो तो वन डे प्लस इससे बैटरी बैकअप ले सकते हो, और अगर आप नॉर्मल यूजेस करते हो तो 1.5 डे प्लस बैटरी बैकअप ये मोबाइल दे देता है। वैसे चार्जिंग और जो बैटरी बैकअप है काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। 5G network connectivity भी इस मोबाइल में काफ़ी स्टेबल मिल जाती है। इंडिया में जितने भी ऐसे एन एस ए नेटवर्क है सारे नेटवर्क को ये मोबाइल सपोर्ट करता है। टोटल 8 5G band का सपोर्ट इस मोबाइल में मिल जाता है। इतना ही नहीं, इसमें V O N R, V I N R, carrier aggregation का सपोर्ट भी मिल जाता है। ओवरऑल जो कनेक्टिविटी है, स्टेबिलिटी है 5G network की, वो काफ़ी डिसेंट मिल जाती है।
के लिए इस मोबाइल में डेडिकेटेड गेम बूस्टर का सपोर्ट मिलता है, जो कि काफ़ी हद तक गेम को बूस्ट करता है। ये फीचर्स मिल जाते हैं, वैसे वॉइस चेंजिंग वाला फीचर मिल जाता है तो और भी बढ़िया होता है। यहाँ पे ग्राफिक्स देखें तो यहाँ स्मूथ के साथ एक्सट्रीम, बैलेंस के साथ अल्ट्रा, एचडी के साथ अल्ट्रा, एचडीआर के साथ अल्ट्रा का ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पे स्मूथ के साथ एक्सट्रीम मतलब सिक्सटी एफ पी एस तक मैक्स टू मैक्स आप गेमिंग कर सकते हो। यहाँ पे जायरोस्कोप और रिवर्स जायरोस्कोप का सपोर्ट भी मिलता है। गेमिंग हमने यहाँ पे पहले भी की है, जायरो देख सकते हो आप, काफ़ी डिसेंट अच्छे तरीके से वर्क करता है। तो फुल डेडिकेटेड वीडियो चैनल पे अवेलेबल है, चेकआउट जरूर से करिएगा गेमिंग से रिलेटेड। यहाँ पे दोस्तों गेमिंग आप बढ़िया तरीके से कर सकते हो। U F S three point one, L P D D R five RAM और डायमेंसिटी सेवेंटी फिफ्टी वाला जो प्रोसेसर है, तीनों जो कॉम्बिनेशन दिया हुआ है, even eight G B RAM का जो सपोर्ट मिलता है, गेमिंग को काफ़ी ज़्यादा स्मूथ बना देते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं जाती, लैग फ्रेम ड्रॉप आपको दूर दूर तक फील नहीं होगा। काफ़ी बढ़िया तरीके से आप इस कर्व डिवाइस में गेमिंग कर सकते हो। एमोलेड डिस्प्ले है तो कलर्स काफ़ी अच्छे निकल के आते हैं और साथ ही में यहाँ पे आपको dual stereo speaker with Dolby Atmos का सपोर्ट मिलता है।
जिससे
ओवरऑल गेमिंग एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा सुपीरियर टॉप नॉच देखने को मिलता है। कैमरे के बारे में पहले ही बता चुके हैं। क्विकली फीचर्स के बारे में बात करते हैं। नाइट मोड का ऑप्शन आपको फ्रंट एंड रेयर दोनों में मिल जाता है। वीडियो में आप max to max ten X zoom तक वीडियोग्राफी कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों आपको four K thirty F P S, ten eighty P sixty F P S, seven twenty P sixty F P S का ऑप्शन मिलता है। फ्रंट में normal ten eighty P thirty F P S, seven twenty P thirty F P S का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे दोस्तों अगर फोटो देखोगे तो इसमें ट्वेंटी एक्स डिजिटल जूम का इस प्राइस सेगमेंट में ऑप्शन मिलता है। Then यहाँ पे H D R auto, H D R filter, time lapse जैसे सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। फ्रंट में भी ऑलमोस्ट सेम ही ऑप्शन मिलता है। In fact two X in sensor zoom का ऑप्शन भी आपको फोटो में मिल जाता है। पोर्ट्रेट के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको वेरियस फिल्टर मिल जाते हैं। फ्रंट एंड रेयर दोनों में ही आपको बोका एडजस्ट करने का ऑप्शन मिलता है। अलग से आपको फेस ब्यूटी मोड का ऑप्शन मिलता है, जिसमें फ्रंट एंड रेयर में आप काफ़ी ब्यूटीफुल फोटोग्राफी कर सकते हो। माइक्रो का ऑप्शन मिलता है मोर में sixty four megapixel dedicated option मिलता है। Professional mode, time lapse and यहाँ पे स्लो मोशन वीडियो का ऑप्शन मिलता है। स्लो मोशन में वेरियस ऑप्शन मिलते हैं। टेन एटी पी में आप max to max four eighty F P S और सेवन ट्वेंटी पी में आप max to max nine sixty F P S तक स्लो मोशन वीडियोग्राफी कर सकते हो। रेयर। चलिए दोस्तों फटाफट से कुछ फोटोज़ वीडियो सैंपल भी देख लेते हैं। इस मोबाइल से दोस्तों इंडोर आउटडोर में नॉर्मल पोर्ट्रेट में काफ़ी सारे सैंपल्स लिए हैं। फ्रंट कैमरे में थोड़े ऑप्टिमाइजेशन की जरूरत है। रेयर कैमरा काफ़ी अच्छी फोटोग्राफ्स ले लेता है। टू एक्स सेंसर जूम में भी काफ़ी बढ़िया फोटो जाती है। माइक्रो भी काफ़ी डिटेलिंग के साथ फोटो ले लेता है। इसका अल्ट्रा वाइड भी काफ़ी अच्छी फोटोग्राफी कर लेता है, but two X digital zoom में थोड़े ऑप्टिमाइजेशन की ज़रूरत है। इवन दोस्तों यहाँ पे फ्रंट नाइट मोड में भी ऑप्टिमाइजेशन की ज़रूरत है। रेयर में नाइट मोड काफ़ी बढ़िया सा वर्क कर लेता है। इसके हमने यहाँ पे वीडियो सैंपल लिए हैं। ये ten eighty P thirty F P S and four K thirty F P S का आपको ऑप्शन रेयर में मिल जाता है। यहाँ पे दोनों ही कैमरे ठीक ठाक वर्क कर लेते हैं, बट थोड़ा सा बेटर रिजल्ट आपको रेयर कैमरे में देखने को मिलता है। फ्रंट कैमरे में हल्का फुल्का ऑप्टिमाइजेशन की ज़रूरत है। कंपनी को हमने यहाँ पे सजेशन दे दिया है, may be O T update के थ्रू ये फिक्स हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे इस तरह के आप स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। स्लो मोशन वीडियो में आपको वेरियस ऑप्शंस मिल जाते हैं।
तो ये था दोस्तों रिसेंटली लॉन्च हुए लावा ब्लेज कर्व डिवाइस का एक फुल डिटेल रिव्यू। अगर आपके कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, सिंपली आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। फाइनल वर्डिक्ट और मेरी ओपिनियन यही है कि दोस्तों इस प्राइस सेगमेंट पे लावा ने काफी बढ़िया फीचर्स इस मोबाइल में प्रोवाइड किया है, जो कि अदर कंपनी इस प्राइस सेगमेंट में प्रोवाइड नहीं कर पाती है। मोस्टली उनकी जो प्राइस है दो तीन हजार इंक्रीज हो जाते हैं, but proudly made in India company Lava ने यहाँ पे काफी बड़ा कारनामा करके दिखाया है। UFS 3.1 storage and L P D D R five RAM का सपोर्ट मिलता है, तगड़ा प्रोसेसर मिलता है। इवन इस प्राइस सेगमेंट में आपको थ्री डी कर्व डिस्प्ले देखने को मिलता है, वो भी एमोलेड डिस्प्ले है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का सपोर्ट भी मिलता है। यहाँ पे और क्या बच जाता है यार इस प्राइस सेगमेंट में, कैसे लावा ने ये सारी चीजें फिट की है अभी के करंट मार्केट के हिसाब से, ये यहाँ पे सोचने की बात है। तो ओवरऑल इस प्राइस सेगमेंट में आप कोई तगड़ा मोबाइल तलाश कर रहे हो जिसका कैमरा अच्छा हो, डिस्प्ले अच्छा हो, पावरफुल मोबाइल हो, बैटरी बैकअप वगैरह अच्छा हो, चार्जिंग अच्छी हो, तो डेफिनेटली इस मोबाइल को हम रिकमेंड करते हैं। डेफिनेटली इस मोबाइल के साथ आप जा सकते हो। सेवनटीन ट्रिपल नाइन में काफी बड़ा फायदे का सौदा ये मोबाइल करता है। डिवाइस के रिगार्डिंग आपके कोई डाउट क्वेश्चन है, सिंपली आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चैनल पे और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियो है, चेक चेकआउट जरूर से करिएगा। अच्छे लगते हैं तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। ट्विटर और इंस्टाग्राम में भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसकी लिंक मिल जाएगी। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद बोलते रहिए, वंदे मातरम।